हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Prajjwal classes में। आज हम लोग इस वीडियो में उत्तर प्रदेश के सामान्य ज्ञान को पढ़ेंगे। उत्तर प्रदेश के सामान्य ज्ञान से उत्तर प्रदेश की सभी परीक्षाओं में आठ से दस क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं और ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा उत्तर प्रदेश की सभी परीक्षाओं के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जो भी नए व्यूवर हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली सभी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? उत्तर प्रदेश का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन सी दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। और भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन आपका यूपी कांस्टेबल में पूछा जा चुका है, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्रफल है वो भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो उसका राइट आंसर होगा option B seven point three three percent. Next question है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन सी चौथा। तो पहला कौन सा राज्य है? पहला राजस्थान है, दूसरा मध्य प्रदेश है, तीसरा महाराष्ट्र है, चौथा यूपी है। और इसको याद करने के लिए एक सिंपल सी ट्रिक है, आपको लिखना है राम मऊ। तो रा से क्या हो गया आपका? राजस्थान। मा से क्या हो गया? मध्य प्रदेश। बड़ा मा से क्या हो गया? महाराष्ट्र। और बड़े ऊ से क्या हो गया आपका? उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उत्तर प्रदेश की उत्तर से दक्षिण की कुल लंबाई कितनी है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 240 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उत्तर प्रदेश की पूर्व से पश्चिम की कुल लंबाई कितनी है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 650 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की लंबाई और चौड़ाई कितनी है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 650 लंबाई है और 240 किलोमीटर इसकी चौड़ाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की सीमा कितने राज्यों को स्पर्श करती है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन बी आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली। उत्तर प्रदेश की सीमा कितने राज्यों को स्पर्श करती है? आठ राज्य। हुए आठ राज्य कौन से हैं? तो आपका पहला है उत्तराखंड, दूसरा आपका हिमाचल प्रदेश है, तीसरा आपका हरियाणा है, चौथा आपका राजस्थान है, पांचवा आपका मध्य प्रदेश है, छठा आपका छत्तीसगढ़ है, सातवां आपका बिहार है, आठवां आपका झारखंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की सीमा केंद्र शासित प्रदेश सहित कुल कितने राज्यों को स्पर्श करती है? उत्तर प्रदेश की सीमा केंद्र शासित प्रदेश सहित कुल कितने राज्यों को स्पर्श करती है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन बी नौ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1860 में उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या थी? तो इसका राइट आंसर है option A Allahabad. Next question है, उत्तर प्रदेश की सीमा किस देश से मिलती है? उत्तर प्रदेश की सीमा किस देश से मिलती है? तो उसका राइट आंसर है option D Nepal. Next question है, उत्तर प्रदेश किस प्राचीनतम भूखंड का एक भाग है? उत्तर प्रदेश किस प्राचीनतम भूखंड का एक भाग है? तो इसका राइट आंसर है option B Gondwana land. Next question है, उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सहारनपुर। सहारनपुर उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है? तो उसका राइट आंसर है सोनभद्र। सोनभद्र उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए बलिया। यह क्वेश्चन आपका समीक्षा अधिकारी में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए शामली। शामली उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संभावित है ये क्वेश्चन पूछा जाए आपके आने वाले यूपी के सभी एग्जामों में। उत्तर प्रदेश के कितने जिले नेपाल की सीमा को स्पर्श करते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी सेवन। उत्तर प्रदेश के कितने जिले नेपाल की सीमा को स्पर्श करते हैं? तो सात जिले उत्तर प्रदेश के हैं जो नेपाल की सीमा को स्पर्श करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश किस राज्य के साथ सबसे लंबी सीमा बनाता है? तो इसका राइट आंसर है option A Madhya Pradesh. Next question है, उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक जिले किस राज्य को स्पर्श करते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। कितने जिले मध्य प्रदेश को स्पर्श करते हैं? तो ग्यारह जिले। उत्तर प्रदेश के ग्यारह जिले हैं जो मध्य प्रदेश राज्य को स्पर्श करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश किस राज्य के साथ सबसे छोटी सीमा बनाता है? तो उसका राइट आंसर है option B Himachal Pradesh. Next question है, उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जिला है जो सबसे अधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सोनभद्र। सोनभद्र चार राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है। वे चार राज्य कौन कौन से हैं? पहला राज्य आपका एमपी है, दूसरा आपका छत्तीसगढ़ है, तीसरा आपका बिहार है और चौथा आपका झारखंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश के सबसे कम जिलों को स्पर्श करने वाला जिला कौन सा है? यानी कि उत्तर प्रदेश के में वह कौन सा जिला है जो सबसे कम जिला को स्पर्श करता है? तो उसका राइट आंसर है option C Lalitpur. Next question है, प्रदेश के सर्वाधिक जिलों को स्पर्श करने वाला जिला कौन सा है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन सी बदायूं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कितने जिले राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर में सम्मिलित किए गए हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए आठ जिले। उत्तर प्रदेश के आठ जिलों को एनसीआर क्षेत्र में शामिल किया गया है, शामिल किया गया है। और एक बात यह है कि आपके हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसी तरह से क्वेश्चन आते भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कुल कितने मंडल हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अठारह मंडल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का वह कौन सा जिला है जो मध्य प्रदेश से तीन ओर से घिरा हुआ है? तो उसका राइट आंसर है option B Lalitpur. Next question है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वन किस जिले में पाए जाते हैं? उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वन किस जिले में पाए जाते हैं? तो उसका राइट आंसर है option B Sonbhadra. Next question है, उत्तर प्रदेश में सबसे कम वन किस जिले में पाए जाते हैं? उत्तर प्रदेश में सबसे कम वन किस जिले में पाए जाते हैं? तो उसका राइट आंसर है option A Sant Ravidas Nagar. Next question है, उत्तर प्रदेश में कुल कितने जिले हैं? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन डी पचहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कुल कितने नगर निगम है? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सत्रह। सत्रह उत्तर प्रदेश में नगर निगम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कुल कितने आर्थिक संभाग क्षेत्र हैं? तो उसका राइट आंसर है ऑप्शन सी चार। उत्तर प्रदेश में चार आर्थिक संभाग क्षेत्र हैं। आशा करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और अभी तक जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।